नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel civilization civilization में। ये हमारा टेक्निकल वीडियो आज ब्रिक्स के बारे में है। आज हम फाइंड करेंगे कि कितनी ईंटें हमको ज़रूरत पड़ेंगी। पहला जो पॉइंट हमने लिया है तो फर्स्ट पॉइंट हमारा है how many bricks are used in one cubic metre. मतलब एक क्यूबिक मीटर में कितनी ईंटें लगती हैं, यूज होती हैं। और सेकंड पॉइंट हमने लिया है फाइंड ब्रिक्स क्वांटिटी, मीन कि हमको जो दीवार बनानी रहती है या कहीं भी हम कंस्ट्रक्ट, कोई भी कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसमें हम ईंटें कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहला पॉइंट हम लेंगे how many bricks are used in one cubic metre. One cubic metre क्या होता है? वन क्यूबिक मीटर का मतलब ये होता है, हमने थ्री डी डायग्राम लिया हुआ है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों एक मीटर हो, ठीक है। मीन क्यूबिक मीटर का मतलब ये होता है कि जो हमारी लंबाई है वो क्या है, थ्री डी डायमेंशन में लंबाई भी एक मीटर हो, चौड़ाई भी एक मीटर हो और जो उसकी ऊंचाई है वो भी एक मीटर हो। मतलब length into width into height, ये हमारा क्यूबिक मीटर होता है टोटल वॉल्यूम इसका। तो अब आइए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> जो हमारे ब्रिक्स का स्टैंडर्ड साइज है वो है nineteen into nine into nine, mean एक सौ नब्बे एम एम इसकी लेंथ होती है और नब्बे एम एम विड्थ होता है। ये सबकी अलग-अलग स्टैंडर्ड साइज होती है, आ, सभी देशों की अलग-अलग होती है। आइए स्टार्ट करते हैं how many bricks are used in one cubic metre. तो इसके लिए हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ब्रिक्स की स्टैंडर्ड साइज। ब्रिक्स की जो साइज होती है वो हमने लिया है। तो जो अपने ब्रिक्स की जो साइज है, साइज जो है वो है, अ, एक सौ नब्बे एम एम इंटू नब्बे एम एम इंटू नब्बे एम एम, ये हमारे ब्रिक्स की साइज है विदाउट मोटार, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, यदि हम इसमें विदाउट मोटार का मतलब ये है कि जो छ-, दीवार जुड़ती है उसमें जो मसाला आता है वो मसाला अभी इसमें कैलकुलेशन नहीं हुआ है, सीमेंट और सैंड, ठीक। अब अपन क्या करेंगे कि ये हमारा, ये हमारे ब्रिक्स की स्टैंडर्ड साइज है, हम इसका क्या करेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे। ये है लेंथ, ये है विड्थ और ये है हमारे ब्रिक्स की हाइट एल बी एच। अब अपन क्या करेंगे, इसका वॉल्यूम निकालेंगे ब्रिक्स का विदाउट मोटार। जब हम विदाउट मोटार निकालेंगे ब्रिक्स का वॉल्यूम तो क्या होगा, volume of bricks without mortar Volume of bricks without mortar mean जब हम विदाउट मोटार निकालेंगे इसको इन मीटर में, ये हमारा एम एम में है, इसको हम किसमें निकालेंगे, मीटर में। जब हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, length zero point one nine into zero point zero nine multiply by zero point zero nine. तो इसका टोटल जो हमारा वॉल्यूम आया वो आया zero point zero zero one five three nine cubic metre. ये हमारा ब्रिक्स का वॉल्यूम आया विदाउट मोटार। ये जो हमारी ईंट है, यहाँ पे इसमें लोगो लगा रहता है, ये जो हमारी ईंट है, ठीक है, इसका वॉल्यूम आ गया इतने क्यूबिक मीटर एक ईंट का। अभी मैंने और कुछ नहीं किया है, एक ईंट का वॉल्यूम हमारा इतना क्यूबिक मीटर आया है विदाउट मोटार, मतलब जब हम दीवार जोड़ते हैं तो बिना मसाले के। अब हम निकालेंगे volume of bricks with mortar. Volume of brick with mortar. ध्यान रखना है जब हम विथ मोटार निकालते हैं तो कुछ नहीं होता है, इसमें जो हमारी वैल्यू है 0.10 की जगह ये हो जाता है 0.20, मतलब 190 एम एम से ये 10 एम एम क्या होती है, बढ़ जाती है। तो जब हम विथ मोटार निकालेंगे तो ये हो जाएगा लेंथ इसकी 200 इंटू एक सौ नब्बे इंटू एक सौ नब्बे, ये एम एम में है ये वैल्यू। इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे मीटर में तो हो जाएगा zero point two zero multiply by zero point zero nine, sorry ये भी बढ़ेगा, ये 90 है तो ये अपना 100 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero point one zero into zero point one zero, ठीक है। तो ये अपना आ गया, कितना आया, zero point zero zero two cubic metre. अभी हम फाइंड कर रहे हैं कि एक क्यूबिक मीटर में हमारी कितनी ब्रिक्स लगेंगी, ये हम कैसे फाइंड करेंगे। ये हो गया अपना। अब अपन आ जाते हैं कि इसमें कि एक क्यूबिक मीटर में ये हमारा दोनों निकल आया। विथ मोटार यदि हम फाइंड करना चाहें तो, अब कोई दीवार रहेगी तो वो तो विथ मोटार ही रहेगी, इसलिए हमने विथ मोटार निकाला है, ठीक है। कोई एक cubic metre direct without, uh, cement के या विदाउट सैंड के सीधे तो ईंट कोई जोड़ेगा नहीं, ये मोटार विथ मोटार ही निकालेगा। तो ये विथ मोटार है, ये जो अपना वॉल्यूम आया है ये विथ मोटार है, ठीक है। विथ मोटार में हमारे कितने क्यूबिक मीटर लगेगी। अब आइए स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा लास्ट फार्मूला है, अब हम ये 1 क्यूबिक मीटर का वॉल्यूम हमारा है, तो अब हम निकाल देते हैं volume of 1 cubic metre. Volume of bricks का निकल गया, अब वॉल्यूम ऑफ 1 मीटर क्यूब, जब इसका हम वॉल्यूम निकालेंगे तो ये कितना आएगा, length into width into height. Length हमारी है 1 मीटर, ये कितना है 1 मीटर, और हाइट भी कितनी है 1 मीटर। तो ये टोटल हमारा जो वॉल्यूम आया वो कितना आया, वॉल्यूम 1 क्यूबिक मीटर। ठीक है, अब हमको क्या करना है, find number of bricks, last formula. तो नंबर ऑफ bricks जब हम फाइंड करेंगे, number of bricks is equal to volume of 1 cubic metre upon volume of bricks. Volume of 1 cubic metre इसको इसीलिए फाइंड किया था, ठीक है, volume of 1 cubic metre upon volume of bricks, volume of brick bricks with mortar, ठीक है, विथ मोटार। 1 क्यूबिक मीटर की वॉल्यूम आपने कितना निकाला था, 1, ये हो गया हमारा 1 मीटर क्यूब divided by bricks की वॉल्यूम हमने कितनी निकाली थी विथ मोटार में, तो इसकी वॉल्यूम हमने निकाली थी 0.002 मीटर क्यूब। मीटर क्यूब से मीटर क्यूब गया, यहाँ पे कितना आया 500 नंबर्स। जो हमारा नंबर ऑफ bricks है 1 क्यूबिक मीटर में, वो हमने कितना फाइंड किया, 500 नंबर्स। 1 क्यूबिक मीटर में यदि हम कहीं 1 क्यूबिक मीटर निर्माण कार्य करना है तो हमको 500 ईंटों की ज़रूरत पड़ेगी। 1 क्यूबिक मीटर में हम 500 ईंट इस साइज की, जो ये साइज है 19 इंटू नाइन इंटू नाइन, मतलब एक सौ नब्बे एम एम, नब्बे एम एम और नब्बे एम एम की जो इस स्टैंड, जो इस साइज की bricks है, इसकी हमको ज़रूरत पड़ेगी 500 नंबर्स। थैंक्स।